Uttarakhand परीक्षा परिषद बोर्ड परीक्षाओं में सम्मिलित होने वाले सभी परीक्षार्थियों को शुभकामनाएँ। आज हम आपके परीक्षाओं में सम्मिलित होने से पहले भौतिक विज्ञान विषय के सैद्धांतिक पेपर पर चर्चा करेंगे कि किस तरह से आप अपने पेपर को बोर्ड परीक्षाओं के लिए सॉल्व कर सकते हैं। इसके लिए आपको कुछ टिप्स और जो बहुत ज़रूरी बातें हैं उन पर हम बातचीत करेंगे और हमें अनुरोध है कि ये टिप्स आपको अच्छे मार्क्स स्कोर करने में हेल्प करेगा। यही नहीं, आपको इस इन प्रश्न पत्रों को किस तरह से हमें अटैम्प्ट करना चाहिए, कितना किस प्रश्न में लिखा जाना चाहिए और क्या-क्या लिखा जाना चाहिए, उन सब बातों पर हम यहाँ पर चर्चा करेंगे। तो हम एक मॉडल प्रश्न पत्र या पुराने सालों का कोई एक प्रश्न पत्र यहाँ पर लेंगे और उस पर बात करेंगे। और मुझे आशा है कि आपको यह वीडियो देखकर इतना तो विश्वास होगा कि किस तरह से हमें अपने पेपर को अच्छी तरह से हल करना चाहिए ताकि हमारे अधिक से अधिक मार्क्स आएँ और जो हमारा मूल्यांकनकर्ता शिक्षक है उसको भी आपकी कॉपी को चेक करने में मज़ा आए और तभी जाके वो आपको अच्छे मार्क्स अलॉट करेंगे। तो उम्मीद करते हैं कि आप इस प्रश्न पत्र को कैसे हल करना है उसे देखें ध्यान से और फिर जैसे ही आपकी परीक्षाएँ शुरू होती हैं आप अपना माइंड मेकअप कर लें कि हाँ, इस तरह से हमें अपने भौतिक विज्ञान के पेपर को हल करके अपनी परीक्षा में एग्जामिनर के सामने पेश करना है। आइए अब सॉल्व करते हैं अपना भौतिक विज्ञान का पेपर। अब जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, ये भौतिक विज्ञान का सैद्धांतिक पेपर है जो 2020 में आया था, यानी लास्ट ईयर का पेपर हम आपको यहाँ पर दिखा रहे हैं। और इस पेपर का जैसे कि आप पहला पेज देख रहे होंगे, यहाँ पे लिखा हुआ है भौतिक विज्ञान सैद्धांतिक यानी फिजिक्स थ्योरी पेपर, और इसके लिए कुछ यहाँ पर निर्देश लिखे हुए हैं। इन निर्देशों को आप ध्यान से देखिए। इस प्रश्न पत्र में कुल तीस प्रश्न हैं और सभी अनिवार्य हैं। और प्रश्न एक से आठ प्रत्येक प्रश्न एक अंक का है, नौ से अठारह तक के जो प्रश्न है वो दो नंबर के हैं और उन्नीस से सत्ताईस नंबर तक के प्रत्येक प्रश्न तीन अंक के हैं और अट्ठाईस से तीस प्रश्न जो है पाँच अंक के हैं। तो यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि हमारा जो प्रश्न पत्र यहाँ पर आने वाला है उसमें किस तरह से पेपर की सेटिंग की है। यहाँ पर जैसा कि आप जानते हैं कैलकुलेटर अलाउड नहीं है और कुछ फिजिकल कांस्टेंट यहाँ पर आपको दिए हुए हैं और इनकी हमें कहीं पर भी जरूरत पड़ सकती है न्यूमेरिकल पेपर करते समय और या फिर कहीं पर भी न्यूमेरिकल जब हम सॉल्व करेंगे तो वहाँ पर जो अननोन वैल्यूज हैं जो दी नहीं है उनको आप यहाँ से देख सकते हैं। तो जैसे कि आप देख रहे होंगे पहले चार प्रश्न जो हैं यहाँ पर ऑब्जेक्टिव हैं वन टू थ्री फोर और हर प्रश्न के चार ऑब्जेक्टिव यहाँ पे लिखे हुए हैं, आपको उनमें से चुनना है। उसके बाद आपके पाँच छः सात आठ तक के जो प्रश्न हैं वो एक एक मार्क्स के हैं, उनको आपको एक एक मार्क्स के आंसर लिखने हैं। ये भी आपको ध्यान रखना है कि एक प्रश्न एक नंबर के प्रश्न में आपको कितना लिखना है। इसी तरह से अगर आप बढ़ें नौ नौवां प्रश्न पे आप जाएंगे तो नौवें प्रश्न में जो है वो दो नंबर के क्वेश्चन शुरू हो जाते हैं, नौवां दसवां ग्यारहवां बारहवां तेरहवां है, इस तरह से आप चले जाएंगे तो चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह के प्रश्न हैं, वहाँ तक आपको दो नंबर के प्रश्न दिए हुए हैं। फिर आपके उन्नीस से लेकर आपका जो है इक्कीस और इवन बाईस तेईस चौबीस और पच्चीस छब्बीस सत्ताईस, ये जो प्रश्न है आपके, ये प्रश्न आपके तीन तीन मार्क्स के हैं और प्रश्न अट्ठाईस उनतीस और तीस जो है ये प्रश्न आपके पाँच पाँच मार्क्स के हैं। तो इस तरह से आपका ये फॉर्मेट रहने वाला है। आने वाले समय में दो हज़ार बीस इक्कीस में भी यही फॉर्मेट रहने वाला है, कोई चेंज नहीं है। हाँ, इतना जरूर है कि आपका जो तीस परसेंट सिलेबस डिलीट हुआ है वो सिलेबस के प्रश्न इस समय के उसमें नहीं होंगे। तो हम भी कोशिश करेंगे कि यहाँ पर आपको एक सैंपल बोर्ड पेपर का सोल्यूशन किस तरह से आपको दिया जाना चाहिए, किस तरह से उसके आंसर लिखे जाने चाहिए, वो आपको यहाँ पर एक एक करके बताने की कोशिश करते हैं और फिर आपसे उम्मीद है कि आप भी इसी तरह से अपने प्रश्नों के हल देंगे। तो आइए अब सॉल्व।
तो चलें अब शुरू करते हैं भौतिक विज्ञान सैद्धांतिक पेपर का हल। तो जैसे कि हमने आपको पहले भी ये पेपर बताया था कि 2020 में आया हुआ बोर्ड परीक्षा का पेपर है और इसके सॉल्यूशन हम इस प्रकार से यहाँ पर आपको देते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है वो है वैद्युत धारिता का मात्रक है, the unit of electric capacitance is, तो सिंपल आंसर है फैराड। इसी तरह से कोबाल्ट तथा निकल हैं, इसका सीधा आंसर है लौह चुंबकीय पदार्थ। इसी तरह से निम्न में से कौन आ, किसका वेग अधिक होगा आ, निर्वात में, तो सीधा उत्तर है परावैगनी तरंगें। अब है एन टाइप अर्धचालकों में बहुसंख्यक आवेश वाहक होते हैं, तो इसका सीधा उत्तर होगा इलेक्ट्रॉन। फिर हमारे पास है प्रत्यावर्ती धारा के वर्ग माध्य मूल मान एवं शिखर मान में संबंध लिखिए, तो ये हमको रिलेशन सीधा लिखना है। तो आप यहाँ पे चाहें तो थोड़ा टेक्स्ट भी लिख सकते हैं या आप डायरेक्ट फार्मूला लिख सकते हैं। तो I R M S is equal to I naught under root two is equal to zero point seven zero seven of I naught. I naught वहाँ पे शिखर धारा का मान है। अगला क्वेश्चन है किसी कुंडली से संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स किन बातों पर निर्भर करता है। तो चुंबकीय फ्लक्स जिन बातों पर निर्भर करता है उनमें से है कि सबसे पहले जैसे आप देख रहे होंगे यहाँ पे एक कुंडली है, उसमें यहाँ पे magnetic line of force pass हो रही हैं और एक छोटे से एरिया को यहाँ पे हमने दिखाया हुआ है। तो उसके हिसाब से हम कह सकते हैं कि फाई बराबर होता है बी डॉट डी ए और पूरी जो कॉयल है उसके लिए ये हो जाएगा integral of B dot D A और उसको हम लिख सकते हैं फाई बराबर बी ए कॉस थीटा। हम कह सकते हैं कि फाई निर्भर करता है कुंडली के क्षेत्रफल पे और चुंबकीय क्षेत्र तथा उसके अभिन्यास पर। अब जो हमारा अगला क्वेश्चन है वो है आइंस्टीन का द्रव्यमान ऊर्जा संबंध लिखिए। तो यहाँ पर डायरेक्ट आपको फॉर्मूला लिखना है E is equal to M C square और इसे हम द्रव्यमान ऊर्जा समतुल्यता का नियम भी कहते हैं, जिसका मतलब है कि यहाँ पे जो द्रव्यमान है वो कॉम्प्लीमेंट्री है एनर्जी का, यानी द्रव्यमान पूरा पूरा ऊर्जा में बदल जाता है। अब अगला क्वेश्चन है नाभिकीय बल का कोई एक अभिलक्षण लिखिए, यानी आपको कोई फीचर लिखना है न्यूक्लियर फोर्स का। तो सीधा है नाभिक के अंदर न्यूक्लियॉन्स के मध्य लगने वाले बल को नाभिकीय बल कहते हैं और इसकी खास बात यह है कि यह आकर्षण बल होते हैं और यह बल जो है प्रकृति में सबसे ज़्यादा मजबूत बल माने गए हैं। अब अगला क्वेश्चन हमारा है, यहाँ से दो नंबर के क्वेश्चन शुरू हो गए हैं कि चार गुणा दस की घात माइनस नौ कूलाम मीटर डाइपोल डाइपोल आघूर्ण का जो कोई ध्रुव है उस पर जो हमारा मान है five into ten power four newton per coulomb है और एक समान वैद्युत क्षेत्र की दिशा में ये थर्टी डिग्री पर संरेखित है। तो हमें यहाँ पर वैद्युत ध्रुव पर कार्यरत बल आघूर्ण का मान ज्ञात करना है। जो दिया हुआ है वो वैद्युत ध्रुव आघूर्ण पी का मान four into ten power minus nine, विद्युत क्षेत्र ई का मान five into ten power four newton per coulomb और हमें जो एंगल दे रखा है डाइपोल और विद्युत क्षेत्र के बीच में थर्टी डिग्री। तो चूंकि हम जानते हैं कि यहाँ पर जो टर्निंग फोर्स है वो होगा पी ई साइन थीटा, और इन मानों को हम यहाँ पे रख देंगे और उनको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास ये हो जाएगा torque is equal to ten raise power minus four newton metre. अगला क्वेश्चन है, ये चॉइस में है कि एक समान रूप से आवेशित गोलीय आवेश के कारण कोश के बाहर किसी बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का व्यंजक स्थापित कीजिए। तो ये क्वेश्चन वैसे थोड़ा दो नंबर में बड़ा है, परंतु क्योंकि अब हमारे पास आया हुआ है तो हम सॉल्व कैसे करेंगे, तो ये हमें ध्यान रखना है, क्योंकि दो मार्क्स का है तो हम कोशिश करना चाहिए हमें कि छोटा से छोटा हो जाए। हाँ, बट हम जैसे कि यहाँ पे देख रहे हैं कि हमारे पास एक आवेशित गोला है और इस गोलीय कोश के कारण हमें हम बताना है कि कितना उस बिंदु P पर यहाँ पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता होगी। तो जैसे कि हमने यहाँ पे मान लिया कि एक आर त्रिज्या का एक गोला है और उस पर क्यू आवेश समान रूप से वितरित है और यहाँ पर उसकी दो त्रिज्याएं दे रखी हैं, एक हमने स्मॉल are लिया है और एक कैपिटल आर लिया है। तो कैपिटल आर उस गोले की त्रिज्या है और हम मान लेते हैं कि उसके आसपास जो है इस समान रूप से वितरित आवेश के कारण एक गॉसियन सरफेस है जिस पर भी जो है एक समान जो है विद्युत क्षेत्र यहाँ पर उत्पन्न होगा। तो बिंदु P पर जो कि हमारा आर दूरी पर है केंद्र से, स्मॉल are दूरी पे, उस पर हमें निकालना है कि कितना वैद्युत क्षेत्र का परिमाण होगा। तो हम यहाँ पर सीधा सीधा इस चित्र में देख रहे हैं, जैसे कि हमने जो पृष्ठ माना है तो हम फ्लक्स इज इक्वल टू लिख देते हैं यहाँ पे ई डी ए और उसको हम लिख सकते हैं E D A cos theta या E D A. E D A हमारे यहाँ पे स्मॉल एलिमेंट का क्षेत्रफल है। हम कह सकते हैं कि ये जो गॉसियन सरफेस है इससे बाहर की ओर जाने वाला जो फ्लक्स है वो एक क्लोज सरफेस है, तो फाई ई बराबर हमारा close integral of E D A हो जाएगा और हम यहाँ पर जो डी ए है वो गोले का क्षेत्रफल होगा, तो उसे हम फोर पाई आर स्क्वायर लिख सकते हैं। तो यहाँ पर जो फाई होगा वो बराबर हो जाएगा ई गुणा फोर पाई आर स्क्वायर. और अब हम इसमें गॉसियन जो प्रमेय है उसका यूज़ कर लेंगे कि फाई जो हमारा बराबर होता है क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट होता है। तो यहाँ पर जो ई का मान हम निकाल लेंगे तो हम वैल्यू रख देंगे E four pi R square is equal to Q upon epsilon naught. तो ई बराबर हमारा हो जाएगा one upon four pi epsilon naught Q बटे आर स्क्वायर. तो हम कह सकते हैं कि बिंदु आवेश क्यू से आर दूरी पर जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वो ई बराबर one upon four pi epsilon naught Q बटे आर स्क्वायर है। इसी तरह से अगला क्वेश्चन है, वैद्युत बल रेखाओं के दो गुण लिखिए। तो कोई दो प्रॉपर्टीज हमें लिखनी है, तो जैसे कि हमने यहाँ पे विद्युत बल रेखाएं दिखा दी हैं, ये छोटा सा एक डायग्राम आप बना देंगे और आप सीधा कहेंगे कि वैद्युत क्षेत्र में जो धनावेश है वो धन से माइनस की ओर जो है विद्युत रेखाएं चलती हैं जो पृष्ठ के लंबवत होती हैं, और विद्युत बल रेखाएं खुले वक्र के रूप में होती हैं क्योंकि ये धन आवेश से चलकर ऋण आवेश पे समाप्त हो जाती हैं। इसी तरह से अगला सवाल है, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में लंबवत प्रवेश करने वाले किसी आवेशित कण द्वारा प्राप्त वृत्तीय पथ की त्रिज्या का सूत्र लिखिए। तो यहाँ पर आपको सूत्र निकालना है आ, किसका, चुंबकीय क्षेत्र में लंबवत प्रवेश करने वाले किसी आवेशित कण द्वारा प्राप्त वृत्तीय पथ की त्रिज्या का। तो जैसे कि मैं यहाँ पे आपको दिखा रहा हूँ कि एक हमने यहाँ पर एक आवेश चुंबकीय क्षेत्र लिया है और उसमें कुछ आवेश दिए हैं। मान लीजिए उसका जो रेडियस है हमने आर ले लिया और उस पर एक आवेश मूव कर रहा है। तो जब कोई आवेशित कण चुंबकीय क्षेत्र दिशा के लंबवत प्रवेश करता है तो हम कह सकते हैं कि वहाँ पर जो है जो वी है और जो बी है, यानी जो इलेक्ट्रॉन या आवेश की जो वेलोसिटी है चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत, वो 90 डिग्री का कोण बनाता है। तो हम कह सकते हैं F is equal to Q V V sine theta, और साइन थीटा का मान यहाँ पे वन के इक्वल हो जाएगा क्योंकि थीटा हमारा 90 डिग्री है। तो F is equal to Q V V, हम कह सकते हैं कि यह बल आवेशित कण के वेग की दिशा के लंबवत होगा। और यह भी कह सकते हैं कि वृत्ताकार गति के लिए इस कण पर एक अभिकेंद्र बल कार्य करेगा, है ना, जो लॉरेंज बल के बराबर होगा। तो अभिकेंद्र बल बल जो है वो चुंबकीय बल या लॉरेंज बल के बराबर होगा। तो इसका मान हम रख सकते हैं, अभिकेंद्र बलाबल जो अभिकेंद्रीय बल है वो एम वी स्क्वायर बटे आर होगा। तो यहाँ पर क्योंकि लॉरेंज बल हमारा क्यू वी वी के बराबर है तो इन दोनों मान को इक्वेट कर लेंगे तो आर हमारा यहाँ पर कैलकुलेट हो जाएगा एम वी बटे क्यू वी। यह जो आर है हमारे यहाँ पर वो वृत्तपथ की त्रिज्या है जहाँ पर वो आवेश चक्कर लगा रहा है। इसी तरह से अगला आवेश, अगला जो प्रश्न है वो है अन्योन्य प्रेरण से आप क्या समझते हैं? दो कुंडलियों के बीच अन्योन्य प्रेरकत्व के किन बातों पर निर्भर करता है? तो यहाँ पर आपको समझाना है कि जैसे दो कॉइल हमने यहाँ पे बना के दिखाई हुई है आपके, और इन दो कॉइल का डायग्राम आप बनाते हुए दिखा सकते हैं और फिर कह सकते हैं कि दो कुंडलियों के मध्य अन्योन्य प्रेरक गुणांक या अन्योन्य प्रेरकत्व उस विद्युत वाहक बल के बराबर होता है जो एक कुंडली में एक एम्पियर प्रति सेकंड की दर की धारा परिवर्तन पर दूसरी कुंडली में उत्पन्न होता है। या कह सकते हैं जब किसी कुंडली में प्रत्यावर्ती विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तो कुंडली के चारों ओर एक चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है। हम ये भी कह सकते हैं कि जो चुंबकीय फ्लक्स है वो समानुपाती होता है प्राथमिक कुंडली में प्रभावित धारा के। हम यहाँ पर ये भी कह सकते हैं कि ये इन दो बातों पर निर्भर करता है। पहली बात, अन्योन्य प्रेरण क्रोड के पदार्थ की चुंबकशीलता पर निर्भर करता है और दूसरा प्राथमिक कुंडली के फेरों की संख्या पर। अब जो ये प्रश्न है, तेरहवां प्रश्न, ये कहता है एक शक्ति संप्रेषण लाइन अपचायी ट्रांसफार्मर में जिसकी प्राथमिक कुंडली में 4000 फेरे हैं, 2300 वोल्ट पर शक्ति निवेशित करती हैं। 230 वोल्ट की निर्गत शक्ति प्राप्त करने के लिए द्वितीयक में कितने फेरे होने चाहिए? तो इस सवाल को सॉल्व करने के लिए हम सीधा ट्रांसफार्मर वाला फार्मूला लगा लेंगे।
जो वोल्टेज आउटपुट बटे वोल्टेज इनपुट बराबर number of turns in secondary coil बटे number of turns in primary coil. In values को हम यहाँ पे यूज़ कर लेंगे तो ये हो जाएगा आपका 230 बटे तेईस सौ बराबर नंबर ऑफ टर्न्स हमें सेकेंडरी में निकालने हैं बटे फोर थाउजेंड। तो इसे सॉल्व कर देंगे तो ये आ जाएगा फोर हंड्रेड टर्न्स, ठीक है। इसी तरह से हमारे पास जो एक चॉइस में क्वेश्चन है वो कह रहा है कि वाटहीन धारा से क्या अभिप्राय है, स्पष्ट कीजिए। तो यहाँ पर हम सीधा कह सकते हैं कि किसी प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में औसत शक्ति क्षय या व्यय ऊर्जा का मान परिपथ में प्रभावित धारा विभवांतर के वर्ग माध्यमूल के व दोनों के मध्य कलांतर की कोसाइन यानी कोज्या के गुणनफल के बराबर होता है। या हम इसको सीधा सीधा लिख सकते हैं पावर बराबर वी आई कॉस थीटा. हम कह सकते हैं कि जब किसी परिपथ में प्रेरकत्व उपस्थित हो तो इस स्थिति में प्रत्यावर्ती वोल्टेज धारा के मध्य पाई बाई टू का जो है वो फेज डिफरेंस होता है, यानी वो पाई बाई टू आगे होता है। अतः इस स्थिति में जो पावर होती है वो ज़ीरो होगी। इस इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि जब प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में केवल संधारित्र उपस्थित हो तो जो वोल्टता धारा होती है वो पाई बाई टू पीछे रहती है, अर्थात दोनों के मध्य जो पाई बाई टू का फेज डिफरेंस होता है, ऐसी स्थिति में जो पावर होगी वो ज़ीरो के बराबर होगी। इसलिए इन दोनों स्थितियों में परिपथ में प्रवाहित धारा को वाटहीन धारा कहते हैं। तो ये दो नंबर का क्वेश्चन था, इसलिए थोड़ा सा इसको डिटेल में लिखा हुआ है। तो हम यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि मुक्त आकाश में पाँच गुणा दस की घात उन्नीस प्रति सेकंड आवृत्ति की विद्युत चुंबकीय तरंग की तरंग दैर्ध्य ज्ञात कीजिए। तो आपको वेवलेंथ यहाँ पे निकालनी है, तो डायरेक्ट आप इस फॉर्मूले को यूज़ कर देंगे, C is equal to nu lambda. तो जैसे कि हमें यहाँ पे दे रखा है न्यू का मान five into ten power nineteen और सी तो हमें पता ही है three into ten power eight metre per second. In value को यूज़ करते हुए लैम्डा निकाल लेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास six into ten power minus twelve metre, ठीक है। तो इसी तरह से हम अब अगला क्वेश्चन लेते हैं कि एक उभयोत्तल लेंस की दोनों वक्रता त्रिज्याएं 20 सेंटीमीटर है तथा लेंस के पदार्थ के अपवर्तनांक 1.5 है, तो लेंस की फोकस दूरी ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर जैसे कि आप देख रहे हैं डबल कॉन्वेक्स लेंस है, हमें जो दिया हुआ है R one twenty centimetre, R two minus twenty centimetre, F हमें निकालना है और एन हमें दिया वन पॉइंट फाइव। तो हम यहाँ पर फॉर्मूला यूज़ कर लेंगे one upon F is equal to mu minus one into one upon R one minus one upon R two. तो लेंस कन्वेंश के जो कन्वेंशनल साइन लगाते हुए हम इस फॉर्मूले में वैल्यू रख देंगे। तो ये वैल्यू हम जैसे रखेंगे इसे सॉल्व करेंगे one upon F is equal to one point five में से माइनस वन घटा देंगे तो ये हमारे पास जो है आ जाएगा one by twenty plus one by twenty. तो सॉल्व करके आ जाएगा ये हमारे पास सीधा सीधा one upon F is equal to one by twenty, तो F is equal to twenty centimetre. इस तरह से अगला क्वेश्चन है कि रेगिस्तान में सामान्यतः मरीचिका दिखाई देती है, इसका कारण लिखिए। तो जैसे कि आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर एक जो एग्जाम्पल है, एक चित्र है, उससे भी हम समझा रहे हैं। तो हमें कैसे जो है
एक जो है मरीचिका या मिराज ऑब्जर्व होता है डेजर्ट में। तो ये कोई भी जो ऑब्जर्वर है उसे कैसे दिखाई देता है? तो रेगिस्तान में कुछ दूरी पर जलाशय या पानी का जैसा भ्रम होना पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण होता है। जैसे कि हमने यहाँ पर दिखाया है कि किसी पेड़ के नीचे चलने वाली किरणें उत्तरोत्तर सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करती हैं और जो अविलंब से दूर हट जाती हैं। ऐसी स्थिति में जो आपतन कोण का मान है वो क्रांतिक कोण के मान से अधिक हो जाता है, इसलिए वहाँ पर पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है, जिस वजह से रेगिस्तान में कोई पेड़ का जो है उल्टा प्रतिबिंब दिखाई देता है या वहाँ पर पानी जैसा कोई आभास होता है, तो इसी को मरीचिका कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, डी ब्रॉगली तरंगदैर्ध्य क्या है और इसका व्यंजक निकालिए। तो यहाँ पर आपको ये डिटेल में थोड़ा सा लिखना है कि डी ब्रॉगली के अनुसार प्रकाश विकिरणों के समान अन्य सूक्ष्म कण जैसे इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, ये ड्यूल नेचर के होते हैं। और विकिरण की आवृत्ति यदि हम न्यू मान लें और उसकी ऊर्जा ई मान लें तो प्लैंक के अनुसार ये हो जाएगा E is equal to H nu. और आइंस्टीन ने जो समीकरण दिया था वो दिया था E is equal to M C square, जहाँ पे एम प्रोटॉन या इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान है, सी प्रकाश का वेग है। इन दोनों समीकरणों की अगर तुलना करेंगे तो ये हो जाएगा H nu is equal to M C square, तो M C is equal to H nu by C हो जाएगा। अब हम जानते हैं क्योंकि यहाँ पर जो है हमारा nu by C is equal to one by lambda हो जाएगा, तो lambda is equal to H upon M C हो जाएगा, या हम कह सकते हैं कि lambda is equal to H upon M nu हो जाएगा। और इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं कि जो एम वी है वो आपका मोमेंटम होता है, संवेग होता है, तो lambda is equal to H upon P हो जाएगा। ये डी ब्रॉगली का समीकरण है। और अगला क्वेश्चन है, किसी रेडियो एक्टिव नाभिक eighty eight R A two two eight के श्रेणी क्रम में छः होते ही क्रम से दो अल्फा दो बीटा कण निकलते हैं, तो अंत में अगर वाई एलिमेंट निकलता है, वाई नाभिक निकलता है, तो उसकी परमाणु संख्या और द्रव्यमान संख्या ज्ञात कीजिए। तो जैसे कि हम जानते हैं कि किसी भी रेडियो एक्टिव नाभिक के छः होने, छः से अगर अल्फा कण निकलता है तो उस पदार्थ के नाभिक के परमाणु भार में चार और परमाणु क्रमांक में दो की कमी होती है, जबकि बीटा कण के निकलने से परमाणु क्रमांक में एक की वृद्धि होती है और परमाणु भार समान रहता है। तो इसको हम समीकरण से दिखा देते हैं कि हमारे पास रेडियम था और उसमें से दो अल्फा कण निकल रहे हैं, तो जब वो दो निकलेंगे तो यहाँ पर जो है आपको चार की कमी हमारे पास दिखाई दे रही है परमाणु क्रमांक में, और इसी तरह से हमारे पास जो परमाणु भार है उसमें वो 280 दिखाई देगा, क्योंकि दो अल्फा है। दो अल्फा का मतलब हो गया हमारे पास कि जो हमारा परमाणु भार है उसमें चार और जो परमाणु क्रमांक है उसमें दो की कमी हो जाएगी, तो ये जस्ट डबल हो जाएगा। इसी तरह से फिर से उसमें से अगर दो बीटा निकल जाए तो हमने जैसे देखा कि बीटा निकलने से जो है हमारा क्या चेंज होगा, तो जैसे आप देख रहे होंगे परमाणु जो भार है उसका वो नहीं बदलेगा, लेकिन जो उसका परमाणु क्रमांक है वो 87 हो जाएगा।
तो इस तरह से हम इस प्रश्न को करके दिखा देंगे। अब है अगला क्वेश्चन, यदि किसी समांतर प्लेट संधारित्र की दो प्लेटों के बीच कोई परावैद्युत पदार्थ रख दिया जाए तो उसकी धारिता का व्यंजक निकालिए। तो यहाँ पर आपने एक डायग्राम बनाना है कैपेसिटर का और उसके अंदर एक डाइइलेक्ट्रिक डाल देना है जिसकी थिकनेस टी है और उन दो प्लेट के बीच की डिस्टेंस डी है। तो आप कह सकते हो कि यहाँ पर हम कैसे कैलकुलेट करेंगे उस कैपेसिटर की कैपेसिटेंस को। तो मान, जैसे कि आपने माना है वैसा आपने यहाँ पर चित्र में दिखा दिया है। अब आप कह सकते हैं कि प्लेटों पर आवेश घनत्व तो भी आप मान लीजिए sigma is equal to Q by A, A का मतलब है वहाँ पर प्लेट का जो एरिया है। तो हम कह सकते हैं कि वायु वाले क्षेत्र की जो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वो यहाँ पर सीधा सीधा हो जाएगी E is equal to sigma upon epsilon naught K. और जब हमने उसमें मीडियम डाल दिया है, डायलैक्ट्रिक डाला है, तो उस समय ये जो ई नॉट है वो आपका सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट. तो इस तरह से हमारे पास मीडियम डालते ये हो जाएगा V is equal to E naught D minus T plus E T. Total विद्युत विभव जो है हम वो जोड़ देंगे और ई नॉट तथा ई का मान रखने पर जब हम इसे हल करेंगे तो ये हमारे पास हो जाएगा V is equal to Q upon A upon epsilon naught और D minus T plus T by K. तो इसे हम लिख सकते हैं क्योंकि सी का फॉर्मूला होता है क्यू बटे वी, तो वी का मान हम यहाँ पे रख देंगे तो सी इज इक्वल टू हो गया A epsilon naught divided by D minus T plus T by K. अब हम कह सकते हैं कि यदि समान जो समांतर प्लेट संधारित्र है वो प्लेटों के बीच कोई डायलैक्ट्रिक भरा हुआ है पूर्णतः, तो जो स्मॉल टी है वो डी के बराबर होगा, यानी प्लेटों के बीच की दूरी और थिकनेस जो है वो उस समय दोनों बराबर हो जाएंगे। ऐसी स्थिति में जो सी बराबर है वो K A epsilon naught upon D के हो जाएगा, यानी हमें टी बराबर डी है इस क्वेश्चन में ये मान रख देंगे तो हमारे पास ये फॉर्मूला आ जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है वो है साठ ओम के प्रतिरोध की बैटरी के टर्मिनलों से जोड़ने पर 0.3 एम्पेयर की धारा प्रवाहित होती है तथा प्रतिरोध घटाकर 30 ओम कर देने पर धारा का मान 0.5 एम्पेयर हो जाता है। बैटरी के विद्युत वाहक बल और आंतरिक प्रतिरोध की गणना कीजिए। तो ये तीन नंबर का क्वेश्चन है, तो आपको इसको स्मार्टली सॉल्व करना है। जैसे आपको दिया हुआ है R is equal to sixty ohm, I का मान पॉइंट थ्री एम्पियर, ठीक है, और फिर वो कह रहा है कि अगर आर को हमने थर्टी ओम कर दिया तो करंट पॉइंट फाइव एम्पियर हो जाती है। तो आपको इलेक्ट्रिक मोटिव फोर्स और आर स्मॉल आर निकालना है। तो हमें फॉर्मूला पता है V is equal to E minus I R, तो हम यहाँ पर ये फॉर्मूला यूज़ करते हुए दो इक्वेशन बन जाएंगी, I R is equal to E minus I R. एक बार हम रख देंगे sixty into point three is equal to E minus zero point three into small R, तो एक क्वेश्चन ये बन गई one point eight is equal to E minus point three into R, और दूसरी बन गई इसी प्रकार से point one point five is equal to E minus point five R. ये दो क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं। जब हम इन्हें सॉल्व करेंगे तो हमारे पास इन दोनों में इसको घटा देंगे तो ये कट जाएगा, इसे ही कट जाएगा, तो हमारे पास मान आ गया point three is equal to zero point two R, तो R is equal to one point five ohm. R का मान हम किसी भी एक समीकरण में रख लेते हैं, मान लीजिए मैंने दो में रखा तो ये हो गया आपका one point five is equal to E minus zero point five into one point five, और ये सॉल्व करके हमारे पास सीधा सीधा आ गया E is equal to two point two five volt.
इसी तरह से हमारा इसमें एक चॉइस क्वेश्चन है कि प्लेटिनम प्रतिरोध तापमापी के प्लेटिनम के तार का प्रतिरोध हिमांक पर पाँच ओम तथा भाप बिंदु पर फाइव पॉइंट टू थ्री ओम है। जब तापमापी को किसी तप्त ऊष्मक में प्रविष्ट कराया जाता है तो प्लेटिनम के तार का प्रतिरोध 5.795 ओम हो जाता है। तो ऊष्मक का ताप परिकलित कीजिए। वैसे ये आ, इस समय कोर्स से हटाया हुआ है, लेकिन क्योंकि क्वेश्चन पेपर में तो मैंने जस्ट आपके रेफरेंस के लिए इसे सॉल्व करके दिया हुआ है। आपको जो दिया हुआ है वो आप लिख लीजिए और फिर फार्मूला लगाइए alpha is equal to R hundred minus R naught divided by R naught into T. तो हमें यहाँ पर टेम्परेचर डिफरेंस निकालना है, तो वो बराबर हो गया R T minus R naught divided by R hundred minus R naught into hundred. तो ये वैल्यूज आप यहाँ पर रख लीजिए। तो टी इज इक्वल टू हो गया आपका five point seven nine five minus five divided by five point two three minus five into hundred, ये हो गया three forty six point six five degree Celsius. इसी तरह से अगला क्वेश्चन है, एक प्रकाश बल्ब और एक सरल कुंडली प्रेरक एक कुंजी सहित चित्र में दर्शाया गया है और उसको एसी सोर्स से जोड़ा गया है। स्विच को बंद कर देते हैं और कुछ समय पश्चात एक लोहे की छड़ प्रेरक कुंडली के अंदर प्रविष्ट कराई जाती है। तो छड़ को प्रविष्ट कराते समय बल्ब की चमक पर क्या प्रभाव पड़ेगा, हमको सिर्फ ये बताना है। तो जैसा कि आप सर्किट में देख रहे हैं, इस सर्किट का हम कुंजी ऑन कर देते हैं या इसमें कोई रॉड लगाते हैं तो क्या होगा। तो जैसे एक छड़ हम इसके मध्य रखते हैं तो कुंडली के अंदर का चुंबकीय क्षेत्र लौह का चुंबकीय क्षेत्र बढ़ जाता है, इससे कुंडली में प्रेरण बढ़ जाता है, इसलिए कुंडली में जो प्रतिघात है वो बढ़ जाता है और प्रेरकत्व तो बढ़ने से वोल्टेज कम हो जाती है। तो डेफिनेटली बल्ब जो है वो कम जलेगा, कम रोशनी देगा, इसलिए प्रकाश बल्ब की चमक कम हो जाएगी। जबकि डीसी स्रोत के मामले में बल्ब की चमक अपरिवर्तित रहेगी क्योंकि एक कॉइल द्वारा डीसी करंट में दी गई प्रतिबाधा शून्य होती है। तो कम फेरों वाली कुंडली से जुड़ा एक बल्ब रोशनी को तेज करता है, जबकि कम संख्या के साथ कुंडली से जुड़ा बल्ब मंद हो जाता है। जो अगला चॉइस का क्वेश्चन है वो है प्रत्यावर्ती धारा के प्रेरकीय प्रतिघात एक्सएल तथा संधारित्रीय प्रतिघात एक्सी का क्या अर्थ है, स्पष्ट कीजिए। तो सिंपल आपको बाय डेफिनेशन इसे समझाना है कि प्रेरक के प्रतिघात एक्सएल एक शुद्ध प्रे, प्रेरणिक परिपथ में धारा को वैसे ही नियंत्रित करता है जैसे कि प्रतिरोध एक शुद्ध प्रतिरोधक परिपथ में, यानी जैसे जो काम आर करता है प्रतिरोध वही काम एक्सएल करता है। इसी प्रकार से हम कह सकते हैं कि जो प्रेरकत्व एवं धारा होती है वो यहाँ पर आवृत्ति के समानुपाती होती है। और हम ये भी कह सकते हैं कि संधारित्र की धारिता प्रतिघात एक्सी आवृत्ति के व्युत्क्रमानुपाती होती है, यानी एक्स एक्सएल के केस में समानुपाती होती है जो आवृत्ति होती है, और एक्सी के केस में यानी संधारित्र के केस में व्युत्क्रमानुपाती होती है। तो हम कह सकते हैं XL is equal to two pi F L. हम इसका डायग्राम एक यहाँ पे बना के दिखा देंगे। एक हमने इंडी जो है इंडक्टर लगा दिया, उसको एसी सोर्स से जोड़ दिया, और हम यहाँ पे कह सकते हैं कि ये जो है आपका एक्सएल एक प्रतिघात है और एफ उसकी आवृत्ति है हर्ट्ज में, और एल को हम स्वप्रेरकत्व या इंडक्टेंस कहते हैं। इसी तरह से हम दूसरे सर्किट में हम एक कैपेसिटर जोड़ देते हैं एसी मेन से और उसका फॉर्मूला हो जाएगा X C equal to one upon two pi F C, जहाँ पर आपका एक्स सी संधारित्रीय प्रतिघात है और एफ उसकी आवृत्ति है और सी धारिता जो फैरड में नापी गई है। अगला क्वेश्चन है, बूस्टर का नियम क्या है? सिद्ध कीजिए कि जब किसी पारदर्शी पृष्ठ पर प्रकाश ध्रुवण कोण पर आपतित होता है तो परावर्तित और अपवर्तित किरणें एक दूसरे के लंबवत होती हैं। तो बहुत सिंपल है, आपको बूस्टर का लॉ पहले लिखना है। तो एक डायग्राम बना लीजिए जिसमें हम दिखा देंगे एक अनपोलराइज लाइट जब जो है आ, किसी मीडियम पे या किसी पोलराइजर पे हिट करती है तो वो वहाँ पर जो है प्लेन पोलराइज लाइट देती है। तो इसको हम जो बूस्टर ने कहा वो ये कहता है कि आ, किसी पारदर्शी माध्यम के अपवर्तनांक n तथा ध्रुवण कोण के बीच का जो कोण है वो n बराबर टेन I P के होता है। इसे बूस्टर का नियम कहते हैं। तो हम इसको जैसे कि हमने चित्र बनाया उसको दिखा दिया और यहाँ पर इसको सिद्ध करना है। तो सिद्ध करने के लिए हमने ये बताना है सिर्फ कि जो ध्रुवण कोण I P है वो आपतित प्रकाश के लिए परावर्तित और अपवर्तित किरणों के बीच लंबवत होता दिखाई देता है। तो सबसे पहले हम स्नेल का नियम लगाएंगे, N is equal to sine I P upon sine R. तो हम कह सकते हैं क्योंकि बूस्टर के नियम ने कहा था एन is equal to ये टेन I P के होता है, जहाँ पे I P ध्रुवण कोण है, तो ये एन बराबर हो गया साइन I P बटे कॉस I P. ये टेन का फॉर्मूला है, टेन का मान हमने लिख दिया, तो ये is equal to हो गया साइन I P बटे साइन are. तो दोनों फॉर्मूलों को हमने इक्वेट करके देखा तो हम यहाँ पे कॉस I P को लिख सकते हैं साइन are, या हम इससे लिख सकते हैं कॉस नाइन्टी माइनस आर. तो ये हो गया I P is equal to ninety minus R, तो I P plus R is equal to हो गया नाइन्टी। तो यहाँ पर ये सिद्ध हो गया कि I P plus R is equal to ninety degree हो गया। तो हमारे पास ये यहाँ पर ये भी दिख रहा है कि जो हमारे पास एंगल I P है प्लस उसमें अगर हम angle R Q S plus R जोड़े तो ये 180 डिग्री हो जाएगा। तो हम कह सकते हैं कि ध्रुवण कोण पर परावर्तित किरणें परस्पर लंबवत होती हैं। अगला क्वेश्चन है, विवर्तन से क्या समझते हैं? विवर्तन और व्यतिकरण में अंतर लिखिए। तो विवर्तन मतलब डिफ्रैक्शन, डिफ्रैक्शन और इंटरफेरेंस में डिफरेंस भी बताना है। तो जैसे कि हम यहाँ पे चित्र में देख रहे होंगे, एक स्लिट के बीच में या किसी तेज़ धार एज से जो है हम प्रकाश को पास करते हैं तो किस तरह के वेव फ्रंट वहाँ से निकलते हैं, तो ये विवर्तन की घटना है। तो जब प्रकाश तरंगें किसी अवरोध से टकराती हैं तो किनारों पर वो मुड़ जाती हैं और अवरोधक की ज्यामितीय छाया में प्रवेश कर जाती हैं। तो तरंगों के इस प्रकार के मुड़ने की घटना को विवर्तन कहते हैं। अवरोध की ज्यामितीय छाया में प्रकाश के पहुंचने की घटना को हम विवर्तन कहते हैं। अब दोनों में अंतर पूछा है तो विवर्तन क्या है और व्यतिकरण क्या है। तो जैसे कि आप देख रहे हैं, आपको हर एक के लिए तीन तीन पॉइंट यहाँ पे लिख देने हैं। तो विवर्तन एक ऐसी घटना है कि जब जो वेव फ्रंट है वो विभिन्न बिंदुओं से चलने के बाद सेकेंडरी वेव फ्रंट बनाकर जो है सुपर इम्पोज करता है, जबकि व्यतिकरण में यह घटना दो कला संबद्ध स्रोतों से चलने वाले दो पृथक्कृत तरंगों के बीच होता है। यानी व्यतिकरण के लिए दो तरंगें होती हैं जो एक दूसरे को अध्यारोपित करती हैं, जबकि विवर्तन में ऐसा नहीं होता। इसी प्रकार से जो विवर्तन है इसमें सभी दीप्त फ्रिंजें विभिन्न तीव्रताओं की होती हैं और तीव्रता के घट क्रम जो है वो घटता रहता है, जबकि व्यतिकरण में ऐसा नहीं होता, सभी तीव्रताएँ समान होती हैं। इसमें फ्रिंजें समान चौड़ाई की होती हैं विवर्तन में, और जो हमारा व्यतिकरण है उसमें भी जो फ्रिंजें हैं वो समान चौड़ाई की होती हैं, जबकि व्यतिकरण में नहीं होती हैं। तो इस तरह से आपको ये तीन अंतर यहाँ पे लिख देने हैं। अगला क्वेश्चन है, किसी धातु के कार्यफलन से आप क्या समझते हैं? आइंस्टीन के प्रकाश वैद्युत समीकरण को समझाइए। तो जैसे कि हम यहाँ पे दिखा रहे हैं कोई मेटल है, उस पर कोई फोटोन इजेक्ट करा दिया तो वहाँ से जो है इलेक्ट्रॉन एमिट होते हैं। तो ठोस अवस्था में या ठोस भौतिक अवस्था में निर्वात में यदि किसी ठोस से एक इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए जो न्यूनतम ऊर्जा की आवश्यकता होती है उसे उस ठोस का कार्यफलन कहते हैं। यानी वो मिनिमम अमाउंट ऑफ एनर्जी हमें चाहिए जिससे कि इस सरफेस से इलेक्ट्रॉन निकल जाए। तो आइंस्टीन ने इसके लिए प्रकाश वैद्युत समीकरण भी दिया। तो जैसे कि आइंस्टीन कहते हैं कि किसी धातु पृष्ठ से इलेक्ट्रॉन को मात्र बाहर निकालने के लिए जितनी ऊर्जा खर्च होती है उसे उस धातु का कार्यफलन कहते हैं। इसको फाई नॉट से दिखाया जाता है और फाई नॉट का मान जो है वो अलग अलग होता है। तो वो यदि वो कह रहा है एच न्यू ऊर्जा का कोई फोटोन हम उत्सर्जित करें और उसका वेलोसिटी अधिकतम हो जाए तो उस समय एम द्रव्यमान के इलेक्ट्रॉन जो हैं वो ऊर्जा संरक्षण के नियमानुसार हम उनका जो इक्वेशन है वो ऐसे लिख सकते हैं, एच न्यू बराबर phi naught plus one upon two M V square. One upon two M V square मतलब काइनेटिक एनर्जी, तो ये मैक्सिमम मान काइनेटिक एनर्जी का हो जाएगा H nu minus phi naught. तो इस समीकरण को आइंस्टीन का प्रकाश वैद्युत समीकरण कहते हैं। दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि फोटोन कण के रूप में उत्सर्जित होकर मुक्त प्रकाश में प्रकाश के वेग से संचरित होना इसका अस्तित्व समाप्त कर सकता है, या हम ये कह सकते हैं कि जब यह द्रव्य से अंतरक्रिया करता है तब हमारे पास जो है ये एनर्जी की इक्वेशन होती है। अगला जो हमारे पास क्वेश्चन है वो है कि बोर के परमाणु मॉडल की परिकल्पनाएं लिखें। तो यहाँ पर आपको सिंपल जो बोर, बोर के जो पॉस्टुलेट्स हैं उनको वन बाय वन लिख देना है। तो जैसे कि हम यहाँ पे देख रहे हैं, हमने यहाँ पर एक परमाणु का मॉडल में के एल एम एन ओ कोष दिए हुए हैं और उनके क्वांटम नंबर्स दिए हुए हैं N one, N two, N three, N four, अलग अलग कक्षाओं के मान दिए हैं। तो उनके जो पॉस्टुलेट हैं वो इस तरह से हैं कि हाइड्रोजन परमाणु के स्पेक्ट्रम की जो संरचना है उसको समझना है तो सबसे पहले हम ये कहते हैं कि परमाणु के केंद्र में नाभिक होता है जो धनावेशित होता है। इलेक्ट्रॉन के चारों ओर वृत्ताकार कक्षाएं होती हैं जिनको कोश या ऊर्जा स्तर कहते हैं। फिर उन्होंने कहा कि ये कक्षाएं नाभिक के चारों ओर संकेंद्रित होती है और इनको हम एन से दर्शाते हैं। एन का मतलब है एन नंबर ऑफ जो इंटीजर है one two three four five कोश की संख्या है, या के एल एम एन ओ से भी हम इनको दिखा सकते हैं। और एन का मान है बढ़ते हुए ऊर्जा क्रम में होता है।
ऐसे उन्होंने ये कहा था कि जब इलेक्ट्रॉन घूमता है तो इलेक्ट्रॉन का कोणीय संवेग एम वी आर वो N H upon two pi के बराबर होता है, या उसका जो है वो फॉर्मूला उन्होंने दिया M V R is equal to N H upon two pi. फिर कह रहे हैं कि बोर के अनुसार एक निश्चित कक्षा में चक्कर लगाने पर ऊर्जा में परिवर्तन नहीं होता। और फिर कि इलेक्ट्रॉन जब ऊर्जा का अवशोषण करता है तो उत्तेजित होकर वो उत्तेजित होकर उच्च ऊर्जा के स्तर में चला जाता है तथा जब ऊर्जा का उत्सर्जन करता है तो कम ऊर्जा स्तर में आ जाता है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि परमाणु में इलेक्ट्रॉन के ऊर्जा के अवशोषण और उत्सर्जन से जो है एक प्रकार का रैखिक स्पेक्ट्रम का निर्माण होता है। अगला क्वेश्चन है कि एक स्वच्छ ऊर्जा स्तर आरेख खींचकर हाइड्रोजन परमाणु की विभिन्न स्पेक्ट्रम श्रेणियों को प्रदर्शित कीजिए और आपको एक अच्छा सा डायग्राम बनाना है और उनकी आवृत्ति का सूत्र लिखना है। तो सबसे पहले तो जो डायग्राम है वो आप इस तरह से बनाएंगे जिसमें लाइमन बामर और फाशन ब्रैकेट सीरीज को दर्शाएंगे और एक तरफ आप जो उनके क्वांटम नंबर्स हैं उनको दिखाएंगे N one, N two, N three, N four. तो इसको कहते हैं electron transition for hydrogen atom. तो एन वन से शुरू होकर यानी आप लाइमन सीरीज से शुरू होकर और एन फोर तक आप जाएंगे तो इस तरह का एक डायग्राम बनेगा और उसका जो फार्मूला है फ्रीक्वेंसी का फार्मूला वो हो जाएगा one upon lambda is equal to R bracket में one upon N one square minus one upon N two square. तो ये जो रेखाओं की आवृत्ति के लिए जो सूत्र प्रयोग होता है वो इन सूत्र से हम निकाल सकते हैं। अगला क्वेश्चन है पीएन संधि डायोड के लिए अग्रदिशक और पश्च दिशक यानी फॉरवर्ड और रिवर्स बायस अवस्था में जो एक्सपेरिमेंटल सर्किट है उसको बनाइए और फिर जो वी आई करेक्टरिस्टिक्स हैं उनको दर्शाइए। तो ये आपका जो फॉरवर्ड बायस का सर्किट है, एक पीएन जंक्शन आपने ट्रांजिस्ट सॉरी डायोड ले लिया और यहाँ पर उसका जो बैटरी को है वो पॉजिटिव टर्मिनल से पी को जोड़ दिया, नेगेटिव टर्मिनल से एन को जोड़ दिया और ये जो डिप्लीशन जोन है उसको थोड़ा पतला दिखा दिया, तो ये फॉरवर्ड बायसिंग है। इसी तरह से रिवर्स वाला दिखा दीजिए, है ना। तो एन रीजन को आप जो है पॉजिटिव से जोड़ दीजिए और पी रीजन को आप जो है वो नेगेटिव से जोड़ दीजिए, तो ये हमारा रिवर्स बायसिंग हो गया और ये डिप्लीशन लेयर थोड़ा वाइड हो गया यानी बड़ा हो गया। अच्छे से साफ सुथरा आप डायग्राम बनाते हुए फिर इनकी करेक्टरिस्टिक्स दिखा दीजिए। जो फॉरवर्ड बायसिंग है वो जैसे कि राइट हैंड साइड में आपको दिख रहा है कि फॉरवर्ड में ये ग्राफ जो है ऑलमोस्ट इंक्रीजिंग ऑर्डर में है और जबकि जो है रिवर्स बायसिंग में ये आप देख रहे होंगे कि ये एक तरह से ब्रेक डाउन यहाँ पे दिखा रहा है कि जो लीकेज करंट है वो एक अमाउंट तक तो आपका आ रहा है और फिर उसके बाद वो सडन उसमें क्या हो रहा है, इंक्रीज़ हो रहा है। तो ये ब्रेक डाउन ग्राफ भी इसको बोलते हैं। तो ये P N junction diode forward और रिवर्स बायसिंग में इस तरह से कार्य करता है, ये उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स है। अगला क्वेश्चन है कि चित्र के अनुसार जो हमारे पास नैंड गेट जुड़े हुए हैं आ, उनकी संक्रियाओं को हम जो है तर्क संक्रियाओं के द्वारा हमको उसको समझाना है। तो सिंपल यहाँ पर आपको ये जो लॉजिक गेट है इसका आप ये भी कह सकते हैं कि बूलियन इक्वेशन लिख कर हम उसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो जैसे कि मैं पहला ए पार्ट ले रहा हूँ यहाँ पे कि एंड गेट है, उसके बाद उस पर एक नॉट गेट लगा हुआ है तो ये नैंड हो गया। फिर उसको आगे कनेक्ट किया कि उसके जो दोनों आउटपुट आए थे वो एक इनपुट बन के फिर वापस नैंड गेट पे लगे, तो वाई का मान क्या होगा। तो जैसे कि आप देख रहे हो कि हमारे पास ए और बी दो इनपुट थे, तो ए डॉट बी दिखाएगा, फिर वो उसका बार हो जाएगा यानी नॉट हो जाएगा, फिर वो इनपुट बन के फिर से अगला नैंड गेट में जा रहा है तो ए प्लस बी और उनके बार, फिर दूसरे इनपुट भी जो है उसका वो A bar plus B bar है, दोनों जब जाएंगे फिर वो अंदर मल्टीप्लाई का जो है उसमें हम नोटेशन दिखा देंगे क्योंकि वो एंड गेट है, और फिर बाहर जो आउटपुट आएगा फिर नॉट गेट है तो वो फिर उसको उसका भी इन्वर्ट कर देगा। तो इस तरह से हमारे पास ये इक्वेशन हो जाएगी। आ, अगर हम सामने चित्र में देखें उसको समझें या हम यहाँ पर देखें तो दोनों चीज़ें यहाँ पर एक जैसी हैं। तो वाई जो आउटपुट में आएगा वो ए डॉट बी बन के आएगा। जैसे कि आप देख रहे होंगे कि ए बार का बार यानी ए और बी बार का बी मतलब बी, तो A dot B plus A dot B दोनों बन जाएंगे, तो अल्टीमेटली हमारे पास जो आउटपुट आएगा वो ए डॉट बी आएगा। इसी तरह से हमारे पास दूसरा जो पार्ट है इसका बी पार्ट है, उसको अगर हम देखें तो यहाँ पर भी हमारे पास एक इनपुट ए है, एक इनपुट बी है, तो जो बाहर हमारे पास नॉट वन नॉट गेट लगा एंड के बाद फिर तो वो फिर उसको इन्वर्ट कर देगा। इन्वर्ट करने के बाद फिर से नैंड गेट लगा हुआ है, यानी जो भी आउटपुट आएगा वो फिर उसको भी इन्वर्ट कर देगा। तो इस तरह से हमारे पास इक्वेशन बन जाएगी। तो अगर आप देख रहे होंगे कि Y A bar plus A bar, फिर वो उसका dot B bar plus B bar, और फिर उसका भी वो इन्वर्ट यानी कॉम्प्लीमेंट कर रहा है, तो वाई इज इक्वल टू हमारे पास सीधा सीधा ये सॉल्व होके हमारे पास क्या आ जाएगा, y is equal to A plus B. जो हमारे पास अगला क्वेश्चन है वो है विभव मापी का सिद्धांत लिखिए। विभव मापी की सहायता से दो सेलों के विद्युत वाहक बल की तुलना कैसे की जाती है और हमका इसका डायग्राम बनाना है। तो सबसे पहले आप विभव मापी का सिद्धांत लिख लीजिए। तो एक चित्र हमारे पास ये है, पोटेंशियोमीटर का डायग्राम इस तरह से आप बना के रखिए। हाँ, अच्छे से आपको नीट डायग्राम बनाना है और डायग्राम बनाते ही आप वहाँ पर सिद्धांत लिखेंगे कि एक विभव मापी ए बी जो उसकी तार है, विभव मापी के तार के एकांक लंबाई पर जो पोटेंशियल है K is equal to V by L, यानी पोटेंशियल पर यूनिट लेंथ, इसको विभव प्रवणता भी कहते हैं। और तार के भाग मान लीजिए ए से डी तक अगर हमको दिखाना है तो उसके बीच जो विभवांतर होगा वो हम कह सकते हैं कि दोनों के बीच का जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो के एल के बराबर होगा। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि सेल का विद्युत वाहक बल ई बराबर विभव प्रवणता गुणा संतुलनकारी जो उसकी लंबाई यानी लंबाई से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो ये भी कह सकते हैं ई वन बटे ई टू बराबर L one upon L two. तो वो जॉकी के माध्यम से हमने दिखा रखा है कि अलग अलग लेंथ पे जो है ई एम एफ के मान को हम ज्ञात कर सकते हैं। तो यहाँ पर एक कंपैरिजन के लिए भी बनाया हुआ है कि दो सेल ले लिए ई वन और ई टू, और बाकी जो सर्किट है उसको सेम बनाते हुए यहाँ पे दिखाया है। तो हम कह सकते हैं कि जो विभव मापी है ये किसी एक सेल का विद्युत वाहक बल या किसी वैद्युत परिपथ में दो बिंदुओं के बीच विभवांतर नापने का उपकरण है, और उसके सिद्धांत के हिसाब को यहाँ पर प्रयोग करते हुए आप कैसे उसे यूज़ करेंगे, थोड़ी सी उसकी थ्योरी सा आप लिखते हुए बताएंगे कि विभव मापी में जो है एक वायर के अक्रॉस जो है हम अलग अलग पॉइंट पे जॉकी को रखते हुए एक नल पॉइंट को निकालते जाएँगे और उस लेंथ को मापते जाएँगे। तो लेंथ के अक्रॉस जो भी पोटेंशियल डिफरेंस होगा वो हम नापते जाएँगे। तो हमारे पास जो है अलग अलग लंबाई पे अलग अलग मान निकलते जाएँगे, जिससे कि हम उसका ईएमएफ निकाल सकते हैं। तो जैसे कि हमने पहले भी बोला कि माना कि तार में बहने वाली जो धारा है वो आई है और एक सेंटीमीटर लंबाई का प्रतिरोध अगर उसमें हमने निकाला तो वहाँ पर जो पोटेंशियल ग्रेडियंट होगा वो के बराबर I P होगा। हम ये भी कह रहे हैं कि यहाँ पे ये V is equal to K L के बराबर होगा। अब हम इन दोनों मानों की अगर तुलना कर लें तो हमें पता है कि जो V is equal to K L है और जो विद्युत वाहक बल है वो शून्य विक्षेप की स्थिति में विभवांतर के बराबर हो जाएगा। तो के एल जो है वो ई के बराबर भी होगा और के एल जो है वो वी के बराबर भी होगा। तो इस तरह से हम यहाँ पर जो ई वन और ई टू के मान है वो अलग अलग लंबाई पे ज्ञात कर सकते हैं। तो हमारे पास ये कंपैरिजन हो गया दो ई एम एफ का आ, किसी विभव मापी के द्वारा ज्ञात करने में। अगला जो क्वेश्चन हमारे पास चॉइस में है वो है किसी विद्युत परिपथ के लिए किरचॉफ के नियम का उल्लेख कीजिए और आपको जो है उसका परिपथ डायग्राम बनाकर उसको समझाना है। तो जैसे कि हम यहाँ पे देख रहे हैं, सबसे पहले किरचॉफ ने वोल्टेज और करंट के लिए दो नियम निष्पादित किए थे। हाँ, इन दोनों नियम को संयुक्त रूप से किरचॉफ के नियम बोलते हैं। जो पहला नियम था वो ये था, आ, किसी नोड या जंक्शन की तरफ आने और जाने वाली करंट का सम, जो संयुक्त योग है वो शून्य के बराबर होता है। तो सारी करंट या आप कह सकते हैं आने वाली करंट जाने वाली करंट के बराबर होता है। तो सिग्मा जो आई है वो इज इक्वल टू ज़ीरो, इसे हम आवेश संरक्षण का नियम भी कहते हैं। इसी तरह से जो दूसरा नियम था विभवांतर का नियम है, इसके अनुसार आप सबसे पहले एक सर्किट में बना लीजिए, एक सोर्स को रेजिस्टेंस से जोड़ लीजिए, तो हम या हम कई सारे जो ई एम एफ के सोर्स हैं उनसे रेजिस्टेंस जोड़ सकते हैं। फिर हम कह सकते हैं कि किसी लूप के परितः सभी विभवांतर का बीजगणितीय योग शून्य होता है, यानी V one plus V two plus V three जितने भी वहाँ पे सोर्स लगे होंगे अगर उनको जोड़ देंगे तो उनका जो रिजल्टेंट होगा वो शून्य के बराबर होगा, या sigma V is equal to zero, इसको ऊर्जा संरक्षण नियम भी कहते हैं। इसी तरह से हमारे पास अगला क्वेश्चन है बायोट सावर्ट का नियम लिखिए। इस नियम के आधार पर किसी वृत्ताकार कुंडली के अक्ष के आ, किसी बिंदु पर जो है चुंबकीय क्षेत्र का व्यंजक भी निकालिए। तो सबसे पहले हम बायोट सावर्ट का लॉ यहाँ पे दिखा रहे हैं कि हमने एक आ, कोई चालक ले लिया, उस चालक में करंट आई पास कर दी, तो उसके कारण जो है किसी बिंदु पर आ, जो है हम चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात कर रहे हैं। तो जैसा कि यहाँ चित्र में दिखाया हुआ है, हम मान लेते हैं कि कोई जो चालक का डी एल अल्पांश है जो आर दूरी पर है, जिस बिंदु पी पर हमें चुंबकीय क्षेत्र की गणना करनी है। तो हम यहाँ पे कह सकते हैं, सबसे पहले जो उन्होंने कहा था वो कहा था कि बायोट सावर्ट ने कहा था डी एल के कारण जो चुंबकीय क्षेत्र है वो धारा के समानुपाती होगा और जो चुंबकीय क्षेत्र है वो लंबाई के समानुपाती होगा और जो चुंबकीय क्षेत्र का जो अल्पांश है वो डीएल वो उसके साथ जो कोण बनाएगा साइन थीटा के समानुपाती होगा, तो डी बी समानुपाती साइन थीटा होगा। इसी तरह से जो अल्पांश डीएल है और बिंदु पी से वो आर दूरी पर है तो दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होगा। तो ये हो गया डी बी व्युत्क्रमानुपाती वन अपॉन आर स्क्वायर के। तो तीनों को मिला लीजिए तो ये हो गया D B is equal to mu naught upon four pi I D L sine theta upon R square. तो mu naught upon four pi जो है उसका कांस्टेंट है। इसी तरह से हम ये कह सकते हैं कि विद्युत धारा ले जाने वाली कोई सर्कुलर कॉयल या कोई कुंडली है तो उसके केंद्र पे चुंबकीय क्षेत्र का मान कितना होगा। तो जैसे कि हमने यहाँ पर दिखाया है, इसमें भी हम बायोट सावर्ट का लॉ यूज़ कर लेंगे कि एक कंडक्टर एक चालक है और उसके जो है किसी छोटे एलिमेंट डीएल से चुंबकीय क्षेत्र जो वहाँ से उत्पन्न होता है तो किसी बिंदु आर दूरी पर हमें बताना है कि वो कितना होगा। तो यहाँ पर जैसे कि आप देख रहे होंगे कि यदि यहाँ पर धारा के प्रभाव की दिशा के साथ वो कोई अल्फ़ा कोण या कोई कोण बनाती है तो बायोट सावर्ट का नियम यूज़ कर लेंगे। तो D B is equal to mu naught upon four pi I D L sine alpha upon R square. तो साइन अल्फ़ा कह लो, साइन थीटा कह लो। अब मान लीजिए हम कह रहे हैं कि आई विद्युत धारा आर मीटर के वृत्ताकार तार त्रिज्या के एक मोड़ से बह रही है, तो कुंडली के केंद्र पर चुंबकीय प्रेरण को वर्तमान कुंडली के प्रभाव के कारण निर्धारित कर सकते हैं, यानी यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र निकाल सकते हैं। तो ये आपका हो गया D B is equal to mu naught I D L sine alpha upon four pi R square. तो हम यहाँ पर ये भी कह सकते हैं कि अगर ये 90 डिग्री पर है, जो उसका <clears throat> डी एल एलिमेंट है वो चुंबकीय क्षेत्र के साथ 90 डिग्री के कोण पर है, तो साइन 90 रख देंगे तो वो तो वन हो गया। तो ये आपका सीधा सीधा हो गया mu naught I D L upon four pi R square. जो डी एल है वो पूरे पाथ की लंबाई है, तो वो चूँकि हमारे पास हम ये कह सकते हैं कि जो स्पर्श रेखा हमने यहाँ पे खींची है वो उस बिंदु पर खींची है जहाँ पर त्रिज्या के वो लंबवत है। तो हम ये भी कह सकते हैं कि यहाँ पर जो डी एल एलिमेंट है वो टू पाई आर के बराबर होगा, तो बी बराबर mu naught four pi I upon R square into D L. तो इसका मान यहाँ पे रख देंगे तो ये हो गया mu naught I upon two R. तो ये चुंबकीय क्षेत्र का मान हो गया। इसी तरह से यहाँ पे एक क्वेश्चन और है जो चॉइस में है कि जो हमारा परमानेंट मैग्नेट है और इलेक्ट्रोमैग्नेट है उनसे आप क्या समझते हो और इनके क्या उपयोग हैं। और इसी तरह से इसमें एक न्यूमेरिकल भी दिया हुआ है, तो इस न्यूमेरिकल को भी हम साथ ही साथ यहाँ पे ले लेंगे। तो सबसे पहले हम जो है यहाँ पे ये बोलते हैं कि एक परमानेंट मैग्नेट क्या है। तो ऐसे चुंबक जिनमें चुंबकीय क्षेत्र या चुंबक का गुण हमेशा बना रहता है, अस्थायी चुंबक कहते हैं। अस्थायी चुंबक बनाने के लिए हम स्टील, कार्बन या कोबाल्ट जैसी धातुओं का इस्तेमाल करते हैं। विद्युत चुंबक में क्या होता है कि ये टेम्परेरी मैग्नेटिक इफेक्ट होता है, इसमें कॉयल या लोहे के ऊपर हम तार लपेट के जो है इसको बना लेते हैं, चुंबकन का प्रभाव करता है। इसका उपयोग जैसे मोटर घंटी में, मोटर में, टेलीफोन में या ऑटोमेटिक दरवाजे जो आजकल बनते हैं उनमें इसका प्रयोग होता है।
एक न्यूमेरिकल भी इसमें जो दिया हुआ था हम उसको भी हल कर लेते हैं कि परिनलिका का जो चुंबकीय क्षेत्र है वो बी बराबर म्यू एन आई के बराबर होगा, ठीक है। तो यहाँ पर म्यू is equal to पदार्थ की चुंबकशीलता, एन है प्रति एकांक लंबाई पर फेरों की संख्या और आई है विद्युत धारा। तो हमारे पास ये मान हम यूज़ करते हुए कह सकते हैं कि हमारे पास दिया हुआ है जो म्यू आर है 400 और म्यू हमें दिया है 400 into four pi into ten power minus seven. इसको सॉल्व करेंगे, जब हमारे पास I is equal to दो एम्पेयर की धारा थी तो एन इज इक्वल टू हो गया हमारे पास वन थाउजेंड पर मिली पर मीटर। और इसी तरह से हमारा जो बी होगा वो हम बी का मान यूज़ कर लेंगे तो ये बी हो जाएगा आपका सोलह सौ into pi into ten power minus seven और इंटू टू एम्पियर। तो इसको सॉल्व करके आ गया one point zero five tesla या B is equal to one point zero zero five tesla, ये इसका आंसर हो गया। इसी तरह से हमें मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ निकालनी है तो ये H is equal to B upon mu होता है, is equal to N I हो गया। तो यहाँ पर इसके मान रख देंगे तो ये वन थाउजेंड इंटू टू ये हो गया, तो ये हमारे पास हो गया टू थाउजेंड एम्पियर पर मीटर। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश के व्यतिकरण को समझाइए और इसके लिए आवश्यक प्रतिबंध बताइए। यंग का प्रयोग के द्वारा जो है आप प्रदीप्त फ्रिंज की चौड़ाई ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर हम जैसे देख रहे हैं दो वेव हैं, wave one and wave two, wave front one and two, और ये दोनों इंटरफेयर कर रहे हैं, व्यतिकरण कर रहे हैं। तो व्यतिकरण करते समय जो है दोनों अगर समान आवृत्ति के लगभग समान आयाम के दोनों का वेव हो तो हम ये कह सकते हैं कि दोनों समान दिशा में गति करते समय अध्यारोपण करेंगे। तो अध्यारोपण के अनुसार जो परिणामी तरंग का निर्माण होगा उसका आयाम जो है वो बढ़ जाएगा या परिणामी तरंग का आयाम मूल तरंग के आयाम से भिन्न हो जाएगा। इस घटना को प्रकाश का व्यतिकरण कहते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि इसके लिए कुछ शर्तें भी हैं कि प्रकाश तरंगें जो व्यतिकरण करेंगी दोनों की आवृत्तियाँ समान होनी चाहिए और दोनों के आयाम भी लगभग समान होने चाहिए और दोनों तरंगों की दिशा भी लगभग समान होनी चाहिए और दोनों के बीच जो स्लिट है, स्लिट जो है एक दूसरे के पास होनी चाहिए। तो जैसे कि हम यहाँ चित्र में भी दिखा रहे हैं, एक डबल स्लिट दिखा रखी है, एक इलेक्ट्रॉन गन दिखा रखी है, वहाँ से कोई लाइट पास हो रही है तो स्क्रीन पे पड़ रही है। तो जैसे आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे ये ब्राइट डार्क फ्रिंज जो है बन रही है, या सेंटर में सबसे ब्राइट फ्रिंज है उसके बाद जो है थोड़ा डल फ्रिंजेस बन रही हैं। तो इसको हम ऐसे भी समझ सकते हैं कि मान लीजिए एक तरंग आपकी जो है एक स्लिट ए से निकल रही है, एक स्लिट बी से निकल रही, दोनों इंटरफेयर करके बी पे पहुँच रही हैं। तो अगर वो उसका हम ये ज्योमेट्रिकल ट्रेस बनाएं तो ज्योमेट्रिकल ट्रेस को देखते हुए हम यहाँ पर निकाल सकते हैं कि माना डबल स्लिट ए और बी के बीच की दूरी डी है और इन बिंदुओं के बीच की जो मध्य दूरी है वो कैपिटल डी है और प्रकाश की तरंग की जो तरंग दैर्ध्य है वो लैम्डा है। तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर जो दो तरंगें हैं जो पी पॉइंट पर मिलती हैं तो वहाँ पर वो जो केंद्र से एक्स दूरी पर है तो पथांतर उनके बीच हो जाएगा X D upon D. Theta को हमने यहाँ पर बहुत छोटा एंगल माना है, तो जो दीप्त फ्रिंज होगी अगर यहाँ पर संपोषी व्यतिकरण होगा तो उसका जो पथांतर होगा एन लैम्डा होगा। इस मान को हम यहाँ पे यूज़ कर लेंगे एक्स डी बराबर D is equal to N lambda. तो एन का मान वन टू थ्री मानते हुए हम कह सकते हैं कि जो एनथ फ्रिंज होगी वो X is equal to D N upon D हो जाएगा। इसी तरह से किसी अदीप्त फ्रिंज या विनाशी व्यतिकरण के लिए भी जो पथांतर होगा वो हो जाएगा two N minus one lambda by two. इन मान को यूज़ करते हुए हम कह सकते हैं एन का मान वन टू थ्री के लिए, तो एनथ अदीप्त फ्रिंज के लिए एक्स बराबर हो जाएगा D by D upon two N minus one lambda by two. तो ये दोनों जो है दीप्त और अदीप्त फ्रिंज के लिए जो है फॉर्मूले थे। अब हम ये भी कह सकते हैं कि जो फ्रिंज की चौड़ाई होगी वो होती है दो क्रमागत दीप्त या अदीप्त फ्रिंजों के मध्य की दूरी, उसको फ्रिंज चौड़ाई बोलते हैं। तो ये फ्रिंज चौड़ाई बीटा बराबर हो जाएगी डी लैम्डा बाई डी। अब आखिरी क्वेश्चन है हमारे पास कि किसी त्रिभुजाकार प्रिज्म के लिए आपतन कोण विचलन कोण का ग्राफ खींचिए और सिद्ध कीजिए कि अल्पतम विचलन की स्थिति में त्रिभुजाकार प्रिज्म का जो अल्पतमांक है उसका सूत्र n बराबर sine A plus del M by two और साइन ए बाई टू के होता है। तो सबसे पहले तो ये ग्राफ हम जानते हैं कि सीधा हमको ग्राफ प्लॉट करके देना है। एग्जाम के लिए हमें बहुत सारी बातें नहीं करनी है। जो एंगल ऑफ डेविएशन और एंगल ऑफ इंसिडेंस के बीच का जो ग्राफ होता है वो इस तरह से आप दिखा दीजिए। तो मिनिमम डेविएशन आप दिखा दीजिए जहाँ पे I equal to I dash दिखा रखा है, है ना। तो ये मिनिमम एंगल कितने पे आ रहा है वो लगभग जो है जो भी वैल्यू आएगी वो ग्राफिकली आपको रिप्रेजेंट करनी है। और अब हम ये कह सकते हैं कि मान लीजिए हमारे पास कोई एक प्रिज्म है ए बी सी और उस प्रिज्म पर आपतित होने वाली किरणें अपने मार्ग से विचलित हो जाती हैं, तो ये घटना जो है हमारे विचलन कोण को दिखाने में हेल्प करेगी। तो विचलन कोण क्या है कि आपतित किरण और निर्गत कोण के बीच का बनने वाला कोण विचलन कोण है, और विचलन कोण का मान आपतन कोण, प्रिज्म पदार्थ और उसके ताप और प्रकाश की तरंग दैर्ध्य पर निर्भर करता है, और इसको हम यहाँ पर कैलकुलेट भी कर सकते हैं। तो हमें ये बताना है कि n बराबर sine A plus del M by two sine A by two के होगा। तो बहुत सिंपल है, जैसे कि आपको ये ज्योमेट्री दिख रही है, एक त्रिभुज है, उसमें एक किरण जो है आपकी आपतित किरण आई कोण पर जो है आई आपतन कोण पर है, और उसके प्रिज्म के अंदर जब वो पास होती है तो आर वन आर टू दो बार वो रिफ्रैक्ट होती है, है ना, और फिर ई कोण पर वो बाहर निर्गत हो जाती है। तो दो नॉर्मल यहाँ पे एन वन एन टू दिखाए हुए हैं, प्रिज्म का कोण ए दिखाया हुआ है, और फिर हम बताएंगे कि जो हमारा जो विचलन कोण है वो जो निर्गत कोण और आपतन आपतित किरण के बीच का कोण है वो आपका विचलन कोण है। तो उसका मान हमने यहाँ पर डेल लिखा है। तो त्रिभुज के नियम से हम कह सकते हैं कि डेल बराबर I R one plus E minus R two, ये त्रिभुज का सिंपल नियम है, हमने इसको लगा दिया। तो यहाँ पर जो डेल है वो हम ये भी कह सकते हैं आई प्लस ई ये अलग कर दिया, R one plus R two हमने अंदर कर दिया। हाँ, इस तरह से चूंकि हमें ये भी पता है दो आंतरिक कोण है तो वो बाह्य कोण के बराबर हो जाएंगे। तो यहाँ पर हो गया ए बराबर R one plus R two, तो वो ए के बराबर हो गया। इसको मान को हम यूज़ करके समीकरण में रख देंगे तो हमारे पास डेल is equal to हो गया I plus E minus A.
अब हम ये भी जानते हैं न्यूनतम विचलन के लिए आई बराबर आर होना चाहिए, तो यहाँ पर ये हो जाएगा del is equal to two I minus A, और यहीं से हम निकाल देंगे कि आई बराबर del plus A by two. अब हम, हमें पता है कि जो आर है वो ए बाई टू के है, क्योंकि हमने पीछे निकाला हुआ है कि R one plus R two बराबर हमारा बराबर कर देंगे तो ये जोड़ देंगे तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारे पास two R is equal to A, तो R is equal to A by two. इस मान को यूज़ कर लेंगे तो आई बराबर del plus A by two. Snell के नियम में इस वैल्यू को रख देंगे, एन बराबर साइन आई बटे साइन आर, तो हमारे पास आई और आर का मान रखने से फॉर्मूला हो जाएगा N is equal to sine A plus del M by two sine A by two. ये मिनिमम डेविएशन की कंडीशन पर हम ज्ञात कर लेंगे। तो इस तरह से जो है हमारा प्रश्न पत्र का जो सॉल्यूशन है वो तैयार हो गया है और होप कि आप इसी तरह से सभी क्वेश्चन को अटैम्प्ट करेंगे, स्मार्टली करेंगे। Thank you, all the best.